हेलो फ्रेंड्स वेलकम इन आवर नियू वीडियो आई ये चलते हैं फैक्ट की दुनिया के एक अमेजिंग सफर पे जहां आप जानोगे ऐसे इंफॉर्मेटिव और इंट्रेस्टिंग फैक्ट जिसे सुनकर आपके मन में एक ही आवाज उठेगी आपके अपको पता है कि एक ऐसी फोबिया जिसे प्लूटो फोबिया कहते है और इसमें लोगों को पैसा कमाने और wealthy बनने यानि कि धनीक बनने से ड़ लगता है जी है आफ सही सुन रहे हो पैसा कमाने और धनीक बनने से ड़ लगता है उन्लों को पैक्ट नमर ten आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि कम माक्स आ जाने पर या फेल कर जाने पर अपने हिम्मत खो बैठते हैं और डिप्रेशन में आ जाते हैं जो कि उनके लिए बिल्कुल सही नहीं है लेकिन क्या आपको पता है कि अलवर टिस्टिक राजस्थान के सिर्फ चरन यादब अभी तक अपने बोट एक्साम में अनफॉर्चुनेटली 46 टाइम्स फेल हो चुके हैं 46 बाट फेल हो चुके हैं और अभी उनकी एज है 81 एर्स की है लेकिन अभी भी वो एक्साम दे रहे हैं इतने बुड़े हो जाने के बाद भी दोस्तों हमें से MRF का नाम कौन नहीं जानता MRF मेंली तो एक टाइड की कमपनी है लेकिन ये पॉपलर अपने क्रिकेट बैट्स के लिए है क्योंकि विराट कोली और सचीन तंदूलकर जैसे महान बैट्समैन इसका स्पॉंसर्चिप ले चुके हैं लेकिन क्या आपको पता है कि MRF का फुल फर्म क्या होताए तो तो मैं आपको बता दू कि MRF का फुल फर्म होता है Custom Wood इस दुनिया में बहुत सारे अजीव अजीब जॉब्स है और ऐसे ही किसी जॉब्स में आता है bed warmer का job bed warmer से आप लोगों को पता चल रहा होगा कि इसमें एक person एक special type का shoot पहन के bed पे roll करता है और bed को गरम और ज्यादा comfortable बनाता है Fact No.6 क्या आपको पता है कि जब US के paper currency पे एक survey हुआ दो उसमें ये पाया गया कि वहां की paper currency का 80% मतलब वहां के 80% नोट में cocaine जो की एक तरह का harmful और नशीला drug है उसके particles मिले हैं मतलब वो note उससे polluted थे हैं इससे ये पता चलता है कि US में लोग कितना ज़्यादा drug addicted है Fact No.5 दोस्तो आप मैंसे कई लोगों ने पानी के टपकने या गिरने की आवास तो सुनी होगी लेकिन क्या आपने कभी notice किया है कि थंडा पानी और गरम पानी दोनों ही अगर सेम हाइट और सेम जगह पे इराये जाएं तब भी उन दोनों का जो sound create होगा न वो different होगा लेकिन ऐसा क्यों होता है क्यों दोनों sound different होता है तो guys इसके पीछे कारण है उसका temperature गरम पानी की temperature थंडे पानी के comparison में ज़्यादा होती है जिसके वएसे गरम पानी का जो pitch होता है न sound का वो थंडे पानी के pitch से ज़्यादा होता है जिसके वैसे हमें गरम पानी का sound soft सुनाई जयता है और ठंडे पानी का sound हलका गरम पानी के comparison में हलका hard सुनाई जयता है जिसके वैसे दोनों के sound में difference आ जाता Act No.4 Guys अगर आपके पास Jio का sim है तो आप लोगों ने ये notice किया हुआ कि जिस phone में आपने Jio का sim लगाया है उस phone के उपर वाले part यानि की top part जहां पे network शो किया जाता है phone का वहाँ पे 4G के साथ VO LTE लिखा होता है लेकिन क्या आपको बता है कि VO LTE का full form क्या होता है तो guys मैं आपको बता दू कि VO LTE का full form होता है voice over long term evolution Fact No.3 Guys अगर आप गाय या भैस के दूद को पीते हो तो आप ये notice करते होगे कि भैस के दूद का color पूरा white होता है और गाय के दूद का color हलका yellow और white होता है लेकिन क्या आपको बताएगी flamingo जो कि एक bird की प्रजाती है उसमें जो female flamingo होती है ना उसके milk का color bright pink होता है जी है guys bright pink Fact No.2 Guys क्या आपको बताएगी एक research में ये पाया गया कि अगर आप अपने दातों की अच्छे से flossing करते हो तो आपकी memory यानि की यातास हमेशा अच्छी रहेगी क्योंकि जो nerves होते हैं हमारे gums में उनमे stiffness आ जाने के कारण memory issue होने का खतरा बहुत जाता बर जाता है लेकिन जब हम flossing करते हैं तो उनमे stiffness कम होती है जो nerves में stiffness होती है वो कम हो जाती है जिसके कारण हमारे memory loss होने का खतरा बहुत कम हो जाता है और हमारी memory अच्छी रहती है काफी लंबे समय तर पैक्ट नमर 1 गाईस अगर मैं आपसे बूचा की इस दुनिया की सबसे महगी चीज क्या है तो हर आम इंसान के जबान पे सोना शांदी हीरा मोती जैसे ही चीज होंगी लेकिन हकीकत तो यह है कि इस दुनिया की सबसे महगी चीज है उसके कीमत के सामने ये सब चीज कुछ भी नहीं है और इसकी कीमत को आँकने के लिए लाक नहीं करोन नहीं अरब नहीं बलकि खरब भी कम पड़ जाते है जिया गाइस इस दुनिया के सबसे महगी चीज है एंटी मैटर जब नासा ने एंटी मैटर की कीमत को एस्टिमेट किया तो उन्होंने बताया कि इसकी कीमत लगवक 62.5 प्रिलियन यूज डॉलर प्रती ग्राम हो सकती है अगर इसको इंडियन करेंसी में चेंज कर दिया जाए तो ये कली 45,000 अरब रुपे प्रती ग्राम के बराबर होगा और इतनी कीमत को एफट करना किसी भी कंट्री के लिए बहुत ही मुश्किल है सुचिए गाइस एंटी मैटर कितना महगा है हम एंटी मैटर के बारे में जल्द ही एक नया वीडियो लेके आ रहे हैं जिसमें हम एंटी मैटर के बारे में सब कुछ जानेंगे गाइस थैंक्स फूर वाचिंग इसी के साथ आज का हमारा ये फैक्ट के दुनिया का सफर खतम होता है अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए